It's the motherfucking D-O Double G.
तो यारो thug life glasses बनाने के लिए हमने paper के ऊपर कुछ ऐसा ही मेजरमेंट कर लिया, तो आप देख के कर लेना। एंड इसको हम कट कर लिया है। तो कट करने के बाद देखो कुछ ऐसा देखने को लगेगा। एंड हमने ले लिया एक कोलगेट का बॉक्स, क्योंकि आज हम बनाने वाले हैं paper से। तो कोलगेट का बॉक्स से नहीं होगा क्योंकि वो छोटा बॉक्स है, तो हम एक बबुल का बॉक्स ले लिया है, ठीक है। तो देखो, तो हमने इसको खोल लेते हैं सबसे पहले। तो देखो हमने खोल लिया है एंड खोलने के बाद कुछ ऐसा देखने को लगेगा। एंड इसके ऊपर हम paper को Glue के मदद से कुछ इस तरह से चिपका देंगे, तो आप भी ऐसे ही चिपका देना। तो चलिए जल्दी से कांची की मदद से काट लेते हैं। तो हमने काट लिया, देखो कुछ ऐसा स्ट्रक्चर आपको देखने को लगेगा। तो हमने फटाक से काट लिया, तो आप ऐसे ही देखकर काट लेना। एंड उसके बाद हमने ले लिया है जो कोलगेट का बॉक्स था, उसके ऊपर हम कुछ ऐसा स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लिया है। एंड इसको हम कांची की मदद से काट लेंगे, ठीक है। तो चलिए जल्दी से काट लेते हैं। तो काटने के बाद कुछ ऐसा देखने को लगेगा, ठीक है। तो इसको हम थोड़ा स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए और तो छोटा छोटा पीसेस कट कर लिया है। एंड इसके ऊपर हम Glue के मदद से चिपका देंगे। तो देखो कुछ इस तरह से दोनों पर ही। तो फाइनली हमने चिपका दिया है। एंड चिपकाने के बाद देख सकते हो, अब हम क्या करेंगे, जो हमारा paper का जो हमने काटा है इसके ऊपर हम Glue लगा के एक ब्लैक paper लगा देंगे, ठीक है, क्योंकि thug life glasses black paper का होता है। तो हमने लगा दिया है। एंड इसके ऊपर हम जो स्टिक स्टिक बनाए तो इसको भी चिपका देंगे। तो देखो कुछ इस तरह से दोनों ही ब्लैक कलर का हो जाएगा। एंड इसको हम कांची की मदद से काट लेंगे। तो ब्लैक paper का नीचे का बचा हुआ जो हिस्सा है इसको हम Glue के मदद से कुछ इस तरह से चिपका देंगे। तो देखो देखने पे भी अच्छा लगेगा, तो ऐसे ही आप चिपका देना। एंड चिपकाने के बाद देखो यार कितना अच्छा फिनिशिंग हुआ है। तो अभी इतना अच्छा लग रहा है, तो जब हम इसको बना लेंगे भाई कैसा लगेगा आप समझ ही सकते हो। तो इसे हम छोटा छोटा paper कट कर लिया है स्क्वायर साइज़ का। एंड ये वाइट paper है, ठीक है, अब वाइट paper ही करना क्योंकि thug life glasses white paper होता है, ब्लैक और वाइट का कॉम्बिनेशन पर। तो देखो इसको हम Glue के मदद से ऐसे ऐसे बारी बारी से चिपका देते हैं। तो देखो कुछ इस तरह से एंड ऐसे स्ट्रक्चर पर आप चिपकाना, ठीक है। तो चिपकाने के बाद देखो इस तरह भी हम ऐसे ही चिपका लेंगे। तो फाइनली हमने चिपका लिया है। एंड देखो तो फाइनली चश्मे का सामने हिस्सा ऑलमोस्ट कंप्लीट है। अब हमको करना होगा पीछे का हिस्सा। तो यहाँ पर हम दोनों स्टिक को फेविक्विक की मदद से चिपका देंगे। फाइनली हमारा स्टिक भी हो गया है एंड कितना अच्छा लग रहा है। आप इस, जब इसको बनाओगे यार बहुत ही अच्छा लगेगा। एंड इसको फटाक से घर पे बना ले। पीछे एकदम दूर पे आप एक thug life glasses दिख रहा होगा, वो हमने बनाया कार्डबोर्ड से। आप, आप उसका वीडियो देखना चाहते हो तो ये वीडियो पे क्लिक करके देख लो। और इसको पहन के आपको दिखा देता हूँ। देखो यार कितना अच्छा लग रहा है, कितना कूल लग रहा है। और वीडियो पर आप कुछ भी सीख पाए तो वीडियो को एक लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन।